आज के इस वीडियो में हम यह सुन्दर सा लेडीज कारडीगन का डिजाइन बनाएंगे यह कारडीगन जो है लाज से एक्सल साइज के लिए बिर्कुल पर्फेक्ट बनके त्यार हुआ है यहाँ पे front side में हमने एक पार्ट में 87 और second part में 87 stitches डाले हुए है back part के लिए हमने 129 stitches डाले हुए है तो 129 stitches में हमारा design यहाँ पे 126 का डालेगा क्योंकि design pattern 21 plus 21 stitches का है 3 stitches हमने design को balance करने के लिए रखे हुए है जिसमें side पे one one add stitch जाएगा और एक फंदा जो है हमारे design को balance करेगा तो back part में 129 stitches है तो back part के दोनु तरफ से आपने कैसे design डालना है वो मैं आपको वीडियो में आगे समझाऊंगी तो front part में हमारे 87 stitches है जिसमें हमारे 84 stitches जो है design के जाएगे जिसमें 21 प्लस 21 है और 3 stitches हमारे design को balance करने के लिए है जिसमें side side पे हमारा one one edge stitch जाएगा और एक stitch जो है हमारा extra रहेगा तो इसमें हमने साथ साथ में button पट्टी भी बनानी है वो मैं आपको दिखाऊंगी आगे किस तरीके से आप बनाएंगे तो चलिए वीडियो को start करते हैं start करने से पहले चैनल पर अगर नए है तो प्लीज से subscribe कर लीजिए मेरे ज़्यादा तर जो वीडियो वाच करते हैं उन्होंने मेरा चैनल वाच नहीं किया आप देख सकते हैं screen पे इस तरीके से कितने परसंट जो है subscriber है और कितने परसंट जो है मेरे subscriber नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा तो देखें यहाँ पर design का sample बना के बता रही हूँ और यहाँ पर बताऊंगी भी किस तरीके से large या excel size में आप इस design को arrange करेंगे यह आप रख लीजिए कि हम जो है front part का एक part बना रहे हैं जिसमें इस तरीके की button पटी हमारी जाएगी difference में back part के लिए भी साथ साथ में आपको बताती जाऊंगी जो इस side हमने बनाया हुआ है यहाँ पे जब मैं चलती जाऊंगी आप देखते जाएगा सेम back part के लिए आपने इस तरफ भी रखना है और इस तरफ भी रखना है front part के लिए button पटी जो हमारी साथ में चलते जारी है तो हम यहाँ पे जाली दो बारी डालेंगे और यहाँ पे जाली हम जो है एक बारी डालेंगे तो back part के लिए यही होगा, एक बारी इधर चाली डालेगी, एक बारी इधर, दो बारी वहाँ पे नहीं डालेगी walkie process जो है हमारा same रहेगा, तो चलिए start करते हैं, हमने यहाँ पे 21 प्लस 21 याने की 42 प्लस 3 stitches डाले हैं, total हमारे 45 stitches है तो चलिए design को हम start करते हैं, यहाँ पे as दिश्दार दिया, इसके पाथ हमारे 21 stitches का design start हो जाएगा, जिसमें दागा आगे की ओर करेंगे हम, यहाँ पे एक फंदा सिधा बना लेंगे, यह हमारी जाली डाल गई, फंदा increase होगा, फिर दुबारा से जाली डालेंगे, यह हमारा second फंदा हम बना रहे हैं, दो फंदे तो हमने increase किये, बट जो 21 stitches है हमारा जिनका design है, उन में से एक यह बनाया हमने, एक यह बनाया, यह हमारा 2 हो गया, फिर दो फंदे उल्टे, फिर दागा पिछे करके, दो सीधे दागा अपनी और करके, दो उल्टे, दागा पिछे करके, दो फंदे सीधे, दागा अपनी और करके, दो फंदे उल्टे, दागा पिछे की और करके, दो सीधे, फिर दागा अपनी और करके, दो उल्टे, दागा पिछे करके, दो सीधे, दागा अपनी और करके, दो उल्टे, और एक फंदा हमारा सीधा जाएगा, तो देखिएगा, यहाँ पर मैं आपको बता दू किस तरीके से हमने design को जो है adjust किया हुआ है यह देखेगा यहाँ पर हमने दो जालियां डाली क्योंकि यह button पट्टी जाएगी हमारी जैसे मैंने आपको cardigan में बताया हुआ है अगर आप back part के लिए बना रहे हैं तो इसमें एक ही जाली डालियेगा दो नहीं डालियेगा तो यहाँ पर देखेगा यह हमारा एक फंदा हो गया फिर यह वाला सिधा बना लिया यह दो तीन चार पांट छे साथ आथ नव दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला स्तारा अठारा उननीस बीस और इककिस तो 21 फंदुगा हमारा डिजाइन जो है डाल चुका है जिसमें एक में आपने दोनों तरफ से जाली डाल दी फिर एक सिधा दो उल्टे दो सिधे दो उल्टे दो सिधे दो उल्टे दो सिधे दो उल्टे और एक सिधा यहाँ पर भी एक सिधा बनाया है और इसके स्टार्ट हम ने सिधा siamo ribbon होज़ा है है तो 21 स्टीजिस का डिजाइन हमारा यहां पर कम्प्लीट हो चुका है फिर दुबारा से डिजाइन को repeat करेंगे द्रागा आगे लेगे यहां पर जाली डाली लें एक फंद सिधा पिर जाल डाली एक सिधा दागा अपनी ओर करके, दो उल्टे पिछे करके, दो सिधे फिर दागा आगे करके, दो उल्टे दागा पिछे करके, दो सिधे दागा अपनी ओर करके, दो उल्टे दागा पिछे करके, दो सिधे फिर दागा आगे की ओर करके, दो उल्टे फिर दागा पिछे की तरफ क करके दो सीधे अपनी ओर करके दो उल्टे और एक सीधा यह हमारा दुबारा से 21 स्टिजिस का डिजाइन यहां पर कम्पलीट हो चुका है अब हमने एक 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 स्टिजिस डाला है जो डिजाइन को बैलेंस करेगा सेम आपने लेफ्ट और राइट साइड में बैक पार्ट में इसी तरीके से इसे बनाना है तो तहागा अपनी ओर करेंगे यहां पर एक जाली डाल देंगे इसे सिधा बनाएंगे एस्टिज आपका सिधा जाएगा तो रो फॉस्ट जो है डिजाइन की हमारी कम्पलीट हो चुकी है रो सेगेंड रॉंग साइड में गये है एस्टिज जाली जो डाली वो सिधा तागा अपनी ओर करके यह फंदा एक उल्टा फिर तागा पिछे की ओर करके सिधे जो फंदे दो दिख रहे हैं उन्हें सिधा बनाएंगे जो उल्टे दिख रहे हैं उन्हें उल्टा बनाएंगे वो तो आपका सेम जाएगा सिर्फ जहां पर हम डाल रहे हैं उन्हें हमने दोनों तरफ से सिधा सिधा बनाना है फ्रंट से भी और बैक से भी एक बारी मैं आपको और दिखा दूँ ये तो आपका सेम जाएगा जो वंदा आपको जैसा दिख रहा है उसे वैसा ही बना लीजिए ये मैं आपको इस काडिगन के लिए बता रही हूँ आप किसी और पे भी इसे डाल सकते हैं इसी तरीके से देखे ये उल्टा आया अब ये जो डाली है डाली है दागा पिच्छे की और करके इसे सिधा बना लेंगे बीच वाला भी सिधा जाएगा और ये भी सिधा जाएगा बाकी जो फंदा आपको जैसा दिख रहा है उसे वैसा ही बना के रो सेकिंड कम्प्लीट कर लीजिए देखेगा डिजाइन की रो थर्ड राइट साइड में आये हैं एस स्टिच हम उतार देंगे इस तरीके से दागा अपनी ओर करेंगे अब यहां पर जाली डाल देंगे अब यहां पर हमारे एक दो और तीन फंदे सीधे जाएंगे फिर हमारी जाली डालेगी फिर जैसे यहां पर हमने पहले बनाया था से मुसी तरीके से एक फंदा सीधा दो फंदे उल्टे दागा पिछे की ओर कर दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, फिर दो सीधे, दो उल्टे और एक सीधा फिर दुबारा से डिजाइन रिपीट होगा धागर आगे करेंगे यहाँ पर जाली डाल देंगे फिर तीन फंदे सीधे एक दो तीन जाली डाल देंगे एक फंदा सीधा डाली दुब टो योर्टी दो सीधे दो रिटे दो सीधे दो जए दो सीधे दो योर्टी दो सîदे फिर दो उल्टे और लास्ट में एक सिधा जाएगा अब जो हमने डिजाइन को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर स्टिच रखा हुआ है उसमें हम एक जाली डाल देंगे और यहाँ पर दो फंदे सिधे बना लेंगे एज वाला लास्ट वाला सिधा जाएगा डिजाइन की रो फोर्थ राइट साइड में आये हुए हैं हम यह उतार देंगे अपना एज वाला स्टिच फिर हमारे तीन फंदे सिधे जाएगे एक दो तीन बाकी जो जैसा दिख रहा है उसे हम वैसे ही भुन के उतारेंगे सिर्फ जो जाली वाले फंदे हैं उन्हें हमने दोनु तरफ से जो है सिधा सिधा बना देना है अब इसी तरीके से मैं यह रॉंग साइड की रो कम्प्लीट कर देती हूँ तो देखेगा रो फिफ्थ में आ चुके हैं डिजाइन की राइट साइड है जाली डाल दी अब यहां पे हम पांच फंदे एक दो तीन चार पांच फंदे हमने यहां पे सिधे बना लिए जाली डाल दी एक फंदा सिधा फिर दो उल्टे दो सिधे दो उल्टे दो सिधे फिर दो उल्टे दो सिधे दो उल्टे दो सिधे दो सिधे दो सिधे दो उल्टे और एक सिधा बना देंगे दुबारा से डिजाइन को रिपीट करेंगे, जाली डाल देंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, सिधे, बना लिए, जाली डाल दी, फिर एक सिधा, फिर दो उल्टे, दो सिधे, दो उल्टे, दो सिधे, दो उल्टे, दो सिधे, दो उल्टे, दो सिधे, और लास्ट में इसका एक सिधा बना लिए, अब एंड में एक जाली डालेंगे और यहां पे तीन फंदे सिधे बना देंगे और एज वाला सिधा बनाके इस रोग को कम्प्लीट कर देंगे अपनी रोव 6 में आये हैं एज टिश दार देंगे रॉंग साइड है दागा पिछे की और करेंगे यह जाली वाले फंदे हैं इ दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, फिर दो सीधे बना देंगे इतके अगले वाला एक उल्टा है बाकि जाली वाले फद्दे ये वाले हमने सारे सिध्य बनाने हैं एक दो तीन चार पान छे साथ इसके साथ वाला ये वाला उल्टा इसी तरीके से स्रो को कंप्लीट कर देंगे अपनी डिजाइन की रोव सैवन राइट साइड में आये हैं चिर्ट तार देंगे दागा आगे लाके जाली डाल देंगे फिर हम एक दो तीन चार पान छे साथ फंदे सिध्य बनाएंगे जाली डाल देंगे एक सिधा दो उल्टे एन स्वारी यहाँ पे दो सिध्य दो उल्टे दो सिध्य दो उल्टे फिर दो सिध्य दो उल्टे दो सिध्य दो उल्टे और एक सिधा यह हमारा 21 स्वारी जिसका डिजाइन यहाँ पे पे पेल्ट हो चूगा है यही सेम हम यहाँ पर repeat करेंगे देखे डिजाइन की row 8 पर आ चुके हैं wrong side में एस्टिज दार दिया दागा पीछे की तरफ जाली वाले फंदे 1, 2, 3, 4, 5 हमारे सिधे जाएंगे तागा अपनी और करके एक उडिटा बाकी जो फंदा जैसा है उसे वैसा बनाएंगे सिर्फ यह जाली वाले फंदे और इसके सेंटर में जो आ रहे हैं यह हमने सिधे बनाने हैं दोनु तरफ से तो इसी तरीके से आप अपनी row 8 को complete कर लीजिए देखेंगा हम डिजाइन की row 9 राइट साइड पर आये हुए हैं अब हम यहां पर कोई भी जाली नहीं डालेंगे अब हमने फंदे गटाने हैं जिस तरीके से हमने बढ़ाये थे उस तरीके से हम गटाएंगे तो फंदे हमारे पास कितने बन के आये हैं यहां पर देखकर तीन तीन छे और तीन नव फंदे आपके पास बन के आने चाहिएं तो डिजाइन की row 9 है इसमें हम डिक्रीज कर देंगे आप स्टिचिस को इंक्रीज करना बांद कर देंगे तो देखेंगा यह फंदा उतारने के बाद अगले दो फंदूं का एक कर देंगे फिर एक दो तीन चार पांच पंदे बना लेंगे फिर यहां पर इस तरीके से इन दो का एक कर लेंगे जाली हमने नहीं डाली जो इंक्रीज किये थे उन्हें ही हम इस तरीके से बनाएंगे फिर एक आपने सिधा बना लेना है और दो उल्टे आपने एक सिधा और दो उल्टे बना आप काउंट कीजिएगा इसे रहने दीजिए इस वाले को इसके आगे काउंट कीजिए दो दुचार पांट छे साथ नव दस क्यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा सोला फंदे हैं आपके पास तो आठ आठ पंडूं को आप ट्विस्ट करेंगे इस तरीकी की डबल पॉइंट नीडल ले लिजिए आप इसमें आप पहले वाले आठ फंदे उतार लीजिए एक दो तीन चार पांट छे साथ और आठ इन्हें आप बैक में रख लीजिए इस तरीके से हमने फ्रंट से जो है इसे ट्विस्ट करना है इस वाले पाट को हम फ्रंट से लाएंगे तो अब हम इन्हें इस तरीके से दो फंदे सीधे दो उल्टे यह हमारे चार होगे फिर दो सीधे छे फिर दो उल्टे तो यह हमारे आठ फंदे होगे तो अब जो यह हमने इसमें लिये हुए है इस लाई में फंदे इन्हें बनाएंगे हम देखिए गधा का पीछे करके दो फंदे सी सीद्धे जाएंगे हमारे एक दो दागा आगे करके दो उल्टे यह चार होगे दागा पीछे करके दो सीद्धे छे होगे और दागा आगे करके दो उल्टे जब आप कटिंग अपनी यहां पर देखेगा क्लोज करेंगे यह देखेगा इस तरीके का पैटन बनेगा जब आप करना स्टार्ट कर देंगे रोव नाइन में उसी रोव में आपने यहाँ पे करना है तो दागा आप पिछे करेंगे यहां पे एक फंदा चीदा बना लेंगे इस तरीके से तो आप डिजाइन को रूपीट करें करेंगे यहां पर तू क्या करेंगे यहां पर इस तरीके से 2 फंदूं का एक कर लेंगे फिर एक दो तीन चार पांच फंदे आपने बना लिए सीधे फिर इस तरीके से ने थोड़ा करके दो का एक करेंगे फिर एक सिद्धा दो उल्टे बना लेंगे फिर से हम यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ फंदे अपनी डबल पॉइंटे नीडल पे ले लेंगे फिर यहाँ पे दागा पिछे की करके यहाँ पे दो फंदे सिद्धे, दो उल्टे, चार दो सिद्धे, छे दो उल्टे होगे हमारे आठ फिर दागा पिछे करेंगे जो हमने इस नीडल पे रखे हुएं स्टिजिस उन्हें भी बना लेंगे देखेगा दो सिद्धे दागा अपनी और करके दो उल्टे, दागा पिछे की और करके दो सिद्धे फिर दो उल्टे तो हमारे आठ फंदे ये भी हमने बना लिए यहाँ पे फिर दागा पिछे की और कर देंगे और यहाँ पे एक फंदा सिद्धा, फिर हमारा डिजाइन रिपीट हो जाएगा यहां से बट, हमने यहीं पे कलोज किया है तो यहां पे दो का एक करएंगे देखेगा, यहां पे आपने एक ही बार दो का एक करना है क्यूंकि हमने जाली भी एक ही बार डाली हुई है तो फिर तीन फंदे सिद्धे एज वाला सिधा बना देंगे तो रो हमारी यहाँ पर जो है 9th कंप्लीट हो चुकी है रो 10th में जाएंगे एल्फ तिश्थार देंगे यह वाले फंदे जो हम सिधा बनाते आए हैं उन्हें सिधा बना लेंगे एक, दो, तीन और यह हमारा चार फिर एक फंदा उल्टा फिर देखेगा यहाँ पर दो सिधे दो उल्टे फिर दो सिधे दो उल्टे जो फंदा आपको जैसा दिख रहा है उसे वैसा ही बना दीजिए और अपनी रो 10th को कंप्लीट कर दीजिए देखिए डिजाइन की हम रो 11th में आ चुके हैं एस्टिज तारेंगे साथ में देखेगा इस तरीकी की बटन पटी हमारी बनते जा रही है आपको एक्स्ट्रा बटन पटी बिनाने की जुरत नहीं पड़ेगी यह हमारा राइट साइड वाला पार्ट है जो लेफ्ट वाला बनाएंगे तो उसमें यहां से आप अपने दो दो फंदे इंक्रीज करेंगे और इस तरफ से एक ही जाली डालेंगे जो बैक वाला पार्ट होगा उसमें एक ही जाली दोनु तरफ से डलेगी बाकी डिजाइन जो है किसी भी प्रोजेक्ट में यूज कर सकते हैं आप ये देखें इस तरीके का बन के आ रहा है हमारा डिजाइन तो चलिए रो अलाइमंस में चलते हैं एस टिश्दार दिया फिर इस तरीके से दो का एक कर दिया फिर एक दो तीन फंदे सिधे थोड़ा डिलना करके दो का एक कर दिया फिर सेम उसी तरीके से जैसे हम बनाते आए हैं एक सिदा दो उल्टे फिर दो सिदे दो उल्टे फिर दो उल्टे फिर दो सिदे दो उल्टे फिर दो सिदे दो उल्टे फिर दो सिदे दो उल्टे दो सिदे दो उल्टे दो सिदे दो उल्टे फिर दुबारा से सेम यही पैटन को रिपीट करेंगे इस तरीके से दो का एक करके फिर एक दो तीन सीधे बना लेंगे थोड़ा डिला करेंगे दो का एक करेंगे एक सिधा बना लेंगे फिर सेम यही रिपीट करके इस तरो को कंपलीट कर देंगे देखिए इस तरो के लास्ट में आए हैं तो इसमें हमने एक ही बार दो का एक करना है यह आप द्यान दीजेगा ने तो आपका डिजाइन जो है वो खुराब हो सकता है तो जो जाली वाले फंदे थे हमारे उन्हें हम सीधा बना लेंगे और फिर जो फंदा हमें जैसा दिख रहा है उसे वैसा बना के कम्प्लीट कर देंगे तो चलिए राइट साइड रो थर्टीन में आए हैं एज टिश पार देंगे इसके आगे दो का एक कर देंगे फिर एक फंदा हमारा सीधा जाएगा इस तरीके से इन्हें थोड़ा डिल्ला करके दो का एक कर देंगे फिर एक सीधा दो उल्टे दो सीधे दो उल्टे दो सीधे दो उल्टे दो सीधे दो उल्टे दो सीधे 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 दो उल्टे और एक सिधा बना देंगे 21 स्टिजिस का डिजाइन हमारा complete हो चुका है इसे ही दुबारा repeat करेंगे तो row 13 हमारी complete हो जाएगी row 14 में ये वाले फंदे हमने सिधे बनाने हैं बाकी जो जैसा दिख रहा है उसे वैसा ही बना के complete कर देंगे देखिए row 14 रॉन साइड भी हमने complete कर दी है तो हम यहां पर अपनी row 15 राइट साइड में आए हैं एज टिश जारेंगे आप देखिए क्या करना है अब हमारे पास यहां पर तीन ही फंदे रहे हैं तो इस तरीके से पहला और तीसरा लेंगे इनका दो का एक करेंगे तीनु फ craneा, सीथ, क्या इडिता दो भी पन्दी डो घॉफित कि दो रिदे दो एलते दो सिदे दो वें दो टो सिदे दो एलते दोसी दो जूलते हैं टो सिदे दो उव्धबं दो झेंगे दो एलते एक सीधा, दुबारा से पैटर्न रिपीट करेंगे, पहला पंदा लिया, तीसरा लिया, दो का एक किया, पीनू को गिराया, बीच वाला लिया, ये वाला भी, लाई पे डाल दिया, फिर इसे ऐसे गिराया, फिर एक सीधा, दो उल्टे, एक सीधा, स्वारी, दो यहां पे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, और एक सीधा बना देंगे, फिर इन दो का एक कर देंगे, फिर एज वाला सिधा बना देंगे रो 16 है हमारी रॉंग साइड लास्ट रो है एज टिच पार देंगे एक फंदा जो हमारा बचा है इसे सिधा बना लेंगे फिर उल्टा फिर दो सीधे दो उल्टे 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 दो दो सीधे एक उड़िटा और ये वाला फंदा जो एक बचा है हमार पाथ इसे सीधा बना लेंगे फिर दुबारा से सेम यही रिपीट करेंगे और रो को कम्प्लीट कर देंगे देखेगा रो वन टू हमने 16 कम्प्लीट कर दी है डिजाइन का लुक इस तरीके का आएगा ये ही डिजाइन जो हमने काडिगन में यूज किया है मैंने आपको एचेस्ट करना बता दिया पूरा स्टैप बाई स्टैप बता दिया कि इस तरीके से बनाएंगे काफी सुन्दर बन के त्यार होता है अलग-अलग कलर में आप इसे बना सकते हैं ये दिखेगा इस तरफ हमारी बटन पटी भी जो है आटोमेटिकली बनती जाएगी तो जब दूसरा पांट बनाएंगे उसमें यहां से बटन पटी बनाएंगे बैक में दोनु सेम रखेंगे जो हमने यहा सुन्दर बन के त्यार हुआ है तो आप भी ज़रूर एक बाइट ट्राइ कीजिएगा साथी वीडियो अगर अच्छा लगा हो इसे लाइक कीजिए अपनी फैमिली और फैंस से शेयर करना मत भूलेगा और में चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक यू